कि को अमीद है आप लोग खेरियस से होंगे दान्तों के दर्मियान खुराग का फंसना एक बहुत कॉमन मसला है हम जब भी किसी होटल में रेस्टूरेंट में खाना खाने जाते हैं या घरों में भी खाने के बाद दान्तों में काफी कुछ फंस जाता है स्पेशली गोश्ट बकरे का गोश्ट चिकन उसकी जो बोटी उती उसके जो रेशिय या फाइबर्स होते हैं और दान्तों के तर्मियान जो पुदरती एक स्पेस या खलाए उसके अंदर फंस जाते हैं जिसे शदीद दर्शूर हो जगता है मसूडा मरस फैल हो जगता है कई दफा उसके से खून आने लग जगता है दान आप उससे मिलते नहीं है दान मलाने से भी दर्शूर हो जगता है उसके लिए हर रेस्टूरेंट पर आपको खाने के बाद वह चीज़ लाजमें सर्व करते हैं और वह चीज़ है तुद्पिक जातर ये बुडन होती ही लकडी की बनी होती है तागसे से तरशा होता है तागसे स्पेसिस के दर्मयान चले जब वहां से गोश्ट तवेरा को बाहर निकाल दे तो जैसे आप इसे यूज़ करते तो उसी टाइम आपकर दर्द भी ठीक हो जातर मसूड़ा भी आपकर नॉर ना से पीछे जटना शुरू हो जती है जिसके दान आपकी सेंसिटिव हो जथते हैं निमें ठंडा गरम होन लगना होती है है कि तुछ पिक को डब आग इस नेर्म कि न प्र इस पॉइंट पर पी नान्द के अंदर फंस यகimmt करता है सanगेज और अगर निकालता थे तो तोठ भी जबता है यह अंदर जान्त के स्पेसिस के अंदर रह जाते हैं जिससे दान में पहले भी से ज़एधा इनफेक्शन बढ़ जाता है पिर आप कई दफ़ा इससे एंगल से जोर से मानते हैं जिससे जखम पहले से भी जादा हो जाता है अब इसका आल्टरनेटिव क्या है अगर आपने टूथपिक का इस्तमाल नहीं करना तो उसका आइडियल हल यह यह जो खला है उसे तो आपने लाजमी साफ करना है उसका ideal तरीका dental floss दागे का इस्तमाल floss pick जिसके साथ handle लगा तो उससे आप remove कर सकते हैं इसके लावा inter-dental brushes जो दांतों के दिर्मियान की सफ़ाई के लिए होते हैं या water flosser पानी के pressure से आप दांतों साफ कर सकते हैं अब कुछ लोग कहते हैं उनके लिए असान जाता है यही है कि आप बाहर फंक्शन हर टेम हर चीज तरह नहीं हो सकती है flossing में मुश्किल होती है तो उन्हें tooth pick का इस्तमाल ही करना है तो उसके लिए कुछ मुफीद tips मैं आपको दोंगा आज की वीडियो में तो सबसे पहले इसका जो सबसे इसान तरीक करी है कि आपने wooden की या प्लास्टिक की tooth pick लेनी है metal की बनी ही कभी ने लेनी है metal से मुसूरा आप पर नरम से और जखमी होजाएगा दूसरा आपने gentle pressure डालने है जब भी आपने इससे apply करने है तर दान्टों की दिर्मयान तो आपने हलका सा pressure डालने है जो और अज़ाएगी करनी है जिसके अंदर उससे भुसा दें जिससे मुसूरा आपका जखमी होजेगा और उसमे infection का chance है और हलका सबसे angle देना इस तरह थोड़ा सबसे टेड़ा करके तिर्चा करके यानि थोड़ा नीचे की तरफ रखना है यह ना मुसूरे के अंदर आपका जखमी होजेगा थोड़ा सबसे kilt करके तो फिर अंदर से चीज़ों का आपने निकालना है अधिकली जगा होती है इसकी दांतों के दर्वियान आपने इसे रखना होते है कि इदर ही चीज़ें आपकी फंसी होती है इसे रखके आपने इससे आइस्ता इससा मूब करते हैं स्लाइडिंग करते हैं से इसके बाद इसका pressure हलका होना चाहिए यह ना आप पूरे जोर से pressure डालते हैं इससे मसूडा भी जखनी होगा और दान भी डामीज होगा और सबसे हैम चीज़ कभी इसका regular इस्तिमाल नहीं करते हैं अगर आप किसी function में गए हैं किसी meeting में आपने शहर से बाइन आपको dental floss available नहीं है या inter dental brushes आपके पास नहीं है तब आप उत्पिकर इस्तिमाल कर सकते हैं कुछ देर के लिए जनी दिन में एक दफा कर लिया या कभी कभी कर लिया उसका नुकसान नहीं है लेकिन अगर आपके नाथ पहले ही sensitive हैं मसूड़े अपनी जगा से पीछे हटे हुए हैं तो ये टुट पिक उस चीज़ को और जदा खराब करेगी मसूड़े आ करीका खाने के बाद अच्छी तरह कुर्ली करें पानी मुह में रख्यों से अच्छी तरह मुह के अंदर हलाएं तो उससे में में जर्रात मुह से निकल जाते हैं जो गोश्ट के पीसिस जो बड़े होते हैं उनके लिए आपको टुट पिक जूज करनी पड़ सकती है लेकि अच्छी खो पिर कोड़ से लिए.